Hello friends, मैं आपका दोस्त vk फिर आया हूं दोस्तों एक नई इलेक्ट्रिक स्कूटर की जानकारी लेकर। तो फ्रेंड्स, आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं OLA S1 X चार किलो वाट वाले वेरिएंट की एंड उसके साथ दोस्तों हम कंपेयर करेंगे TVS I QUBE S model को। तो चलिए जानते हैं किसमें आपको कितनी ट्रू रेंज मिलेगी, किस मोड पर कितनी रेंज मिलेगी दोस्तों एंड कितनी टॉप स्पीड मिलेगी, क्या इसका ऑन रोड प्राइस पड़ेगा और कौन सी आपके लिए बेहतर रहेगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों लुक्स एंड डिज़ाइन की। तो फ्रेंड्स, ओला की बात करें तो ओला में लुक्स लगभग सेम है दोस्तों, बस उसके फ्रंट पे आपको एक प्लास्टिक का क्राउन प्रोवाइड कर दिया गया है दोस्तों, जो कि उसके डिस्प्ले के सामने है। और TVS I QUBE की बात करें तो friends, TVS I QUBE S model बिल्कुल सेम है TVS I QUBE S की तरह दोस्तों, कोई भी चेंज नहीं है, परंतु देखने में दोनों ही बहुत ही शानदार लुक प्रोवाइड करते हैं, बट TVS ज़्यादा बेहतर लगता है। अब बात करते हैं दोस्तों फीचर्स की। तो फ्रेंड्स, दोनों में ही आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, hill hold, cruise control, parking mode, ये सब फीचर्स दोनों में ही आपको मिल जाते हैं। चलिए अब जानते हैं दोस्तों कि आपको इसमें कितने मोड मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, OLA S1 X में आपको तीन मोड मिलेंगे, eco mode, normal mode and sports mode. And अगर हम TVS I QUBE S की बात करें तो फ्रेंड्स उसमें आपको दो ही मोड मिलते हैं, eco mode and power mode. अब जानते हैं दोस्तों कि किस मोड पर कितनी रेंज मिलेगी एंड कितनी टॉप स्पीड मिलेगी। तो फ्रेंड्स, OLA S1 X में दोस्तों आपको इसके इको मोड पर 130 से 140 किलोमीटर की रेंज मिलेगी दोस्तों। एंड अगर टॉप स्पीड की बात करें तो 42 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिलेगी। इसके नॉर्मल मोड की बात करें तो फ्रेंड्स इसमें आपको 100 से 110 किलोमीटर की रेंज मिल जाएगी दोस्तों। एंड टॉप स्पीड की बात करें तो 70 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिल जाएगी। एंड इसके स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो फ्रेंड्स उसमें आपको 80 टू 90 किलोमीटर पर आवर की रेंज मिल जाएगी दोस्तों। एंड टॉप स्पीड की बात करें तो 91 किलोमीटर पर आवर की इसमें आपको टॉप स्पीड मिल जाती है। अब चलते हैं friends TVS I QUBE की तरफ। तो friends TVS I QUBE S में आपको दो मोड मिलेंगे, जिसमें इको मोड में आपको जो रेंज मिलेगी दोस्तों वो मिलेगी 90 किलोमीटर पर चार्ज की। एंड टॉप स्पीड की बात करें तो 55 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड इसमें आपको मिल जाती है। एंड इसके पावर मोड की बात करें तो फ्रेंड्स पावर मोड में आपको 68 टू 70 किलोमीटर की रेंज मिल जाएगी दोस्तों। एंड टॉप स्पीड की बात करें तो 78 किलोमीटर पर आवर की आपको इसमें टॉप स्पीड मिल जाती है। अब चलते हैं फ्रेंड्स बूट स्पेस की तरफ। तो फ्रेंड्स OLA S1 X में आपको 34 लीटर का बहुत ही शानदार बूट स्पेस मिलता है। And TVS I QUBE S में दोस्तों आपको 32 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। तो दोनों में ही आपको बहुत अच्छा बूट स्पेस मिल जाता है। चार्जिंग टाइम की बात करें तो friends OLA S1 X चार किलो वाट वाला वेरिएंट दोस्तों 6.5 आवर्स लेगा फुल चार्ज होने में and TVS I QUBE S में आपको दोस्तों पूरे साढ़े पाँच घंटे लगेंगे फुल चार्ज होने में। तो TVS I QUBE ज़्यादा जल्दी चार्ज हो रही है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स डिस्प्ले की। तो OLA S1 X पे डिस्प्ले दोस्तों छोटी कर दी गई है, 4.3 इंच की एलसीडी डिस्प्ले कर दी गई है दोस्तों, क्योंकि इसमें अब सब कुछ मैनुअली कर दिया गया है, इसमें आपको फिजिकल की दे दी गई है। एंड TVS I QUBE की बात करें तो फ्रेंड्स उसमें आपको 17.78 सेंटीमीटर की एक टच स्क्रीन मिल जाएगी दोस्तों एंड इसमें आपको फिजिकल की भी मिल जाती है, तो दोनों इसमें फंक्शंस मिल जाते हैं। तो स्क्रीन के मामले में दोस्तों TVS I QUBE ज़्यादा बेहतर है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स वारंटी। तो फ्रेंड्स OLA S1 X में आपको आठ साल की बैटरी की वारंटी मिल रही है दोस्तों। एंड अगर हम बात करें TVS I QUBE S की तो फ्रेंड्स उसमें आपको तीन साल की बैटरी की वारंटी मिल जाती है। अब फाइनली बात करते हैं दोस्तों प्राइस की। तो फ्रेंड्स OLA S1 X आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये की ऑन रोड पड़ जाएगी दोस्तों। And TVS I QUBE S की बात करें तो फ्रेंड्स ये इलेक्ट्रिक स्कूटर आपको एक लाख तेईस हज़ार पच्चीस रुपये की दोस्तों ऑन रोड पड़ जाएगी। ये दोस्तों प्राइस में आपको दिल्ली के बता रहा हूँ, प्राइस में थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन भी आ सकता है स्टेट वाइज। तो फ्रेंड्स ये था दोनों का कंपैरिजन। आपको कौन सी इलेक्ट्रिक स्कूटर बढ़िया लगी दोस्तों उसके बारे में प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। एंड अगर आपको कोई डाउट है तो फ्रेंड्स तब भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आपकी क्वारी को जरूर कंप्लीट किया जाएगा। एंड आज के लिए इतना ही दोस्तों, कल आपसे फिर मिलेंगे एक नई इलेक्ट्रिक स्कूटर की जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।